गायत्री मंत्र का महत्व। गायत्री भारतीय संस्कृति का सनातन और अनादि मंत्र है। पुराणों में कहा गया है कि परम पिता ब्रह्मा को आकाशवाणी से गायत्री मंत्र मिला था। सृष्टि निर्माण की शक्ति उन्हें इसी मंत्र की साधना से मिली थी। गायत्री की व्याख्या के रूप में ब्रह्माजी ने चार वेद रचे, इसलिए गायत्री को वेदमाता कहते हैं। शास्त्रकार इसे वेदों का सार कहते हैं। सर्ववेदानां गायत्री सारमुच्यते। गंगा के समान कोई तीर्थ नहीं है, कृष्ण के समान कोई देव नहीं है। गायत्री से श्रेष्ठ जप करने योग्य कोई मंत्र न हुआ है, न होगा। देवी भागवत में कहा गया है कि नरसिंह, सूर्य, वराह, तांत्रिक और वैदिक मंत्रों का अनुष्ठान गायत्री मंत्र जप किए बिना असफल हो जाता है। गीता में भगवान श्री कृष्ण ने खुद कहा है कि गायत्री छंद समाहम यानी मंत्रों में से गायत्री मंत्र मैं हूँ। इसके मंत्रोच्चार से उन देवों से संबंधित शरीरस्थ नाड़ियों में प्राण शक्ति बहने लगती है। ब्लड सर्कुलेशन तेज हो जाता है, जिससे शरीर के सारे रोग और परेशानियां जलकर खत्म हो जाते हैं। शास्त्रों में कहा गया है कि गायत्री मंत्र का श्रद्धा से विधि के अनुसार जाप करने से शारीरिक, भौतिक और आध्यात्मिक बाधाओं से मुक्ति मिलती है। जीवन में नई शक्ति और आशाओं का संचार होता है। बुद्धि, आत्मबल, नम्रता, संयम, प्रेम और शांति जैसे गुणों में बढ़ोतरी होती है। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया है तो आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें।